एल सिट्रोलिन जो कि एक एमिनो एसिड है, वो किस तरह से आपको सेक्स संबंधित समस्याओं से बाहर निकालता है, आपको इससे ओवरकम करने में सहायता करता है, आज हम लोग इस टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं। तो मैं Dr. Supriya Dutta और आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने इस YouTube channel Homeo Care Tips पे। तो एल सिट्रोलिन इरेक्टाइल डिसफंक्शन की पेशेंट में किस तरह से सहायता करती है? अब इरेक्टाइल डिसफंक्शन क्या होता है ये तो आप लोग जानते ही है। जब किसी पुरुष में सेक्स के दौरान उनका लिंग इस तरह से इरेक्ट ना होता हो, लिंग में कड़कपन इस तरह की ना बनती हो, उसमें लूजनेस रहता है, तो इसी कंडीशन को हम लोग इरेक्टाइल डिसफंक्शन कहते हैं इंग्लिश में। अब ऐसा होने का जो मेन कारण है, जो मेन रीज़न है, वो है आपका लिंग के अंदर, आपका जेनाइटेलिया के अंदर जो खून का दौरा होना चाहिए, जो ब्लड सर्कुलेशन होना चाहिए, वो जब नहीं हो पाता है, वो जब कम हो जाता है, तब आपका लिंग का अंदर हार्डनेस की, कड़कपन की कमी आपको दिखने लगता है। अब ये जो एल सिट्रुलिन एमिनो एसिड है, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एमिनो एसिड है। हालांकि इसको नॉन एसेंशियल एमिनो एसिड माना गया है, लेकिन जब हम पुरुषों की लिंग की कड़कपन की बात करते हैं, उसकी इरेक्शन की जब बात करते हैं, तो उसके लिए ये जो एमिनो एसिड है एल सिट्रुलिन, ये एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट और एक बहुत बहुत एसेंशियल जो है एमिनो एसिड बन जाती है। ये एल सिट्रुलिन एमिनो एसिड आपका बॉडी का अंदर जाके नाइट्रिक ऑक्साइड को बनाने में मदद करती है। अब ये नाइट्रिक ऑक्साइड हमारा धमनियों के अंदर, हमारा आर्टरीज के अंदर जाकर उसको रिलैक्स करती है और ब्लड फ्लो को बढ़ाती है। तो आप जब भी कोई एल सिट्रुलिन का कोई सप्लीमेंट खाते हैं या फिर कोई ऐसा फूड आइटम जिसमें एल सिट्रुलिन पाया जाता हो, तो एल सिट्रुलिन आपका किडनीज जो होती है, तो आपका किडनी एल सिट्रुलिन को एल-आर्जिनिन और नाइट्रिक ऑक्साइड में कन्वर्ट करती है। तो नाइट्रिक ऑक्साइड आपका ब्लड फ्लो को बढ़ाती है और आपका लिंग का अंदर बढ़िया तनाव आपको देखने को मिलता है इससे। और अब सवाल यह है कि क्या ऐसा कोई फूड आइटम है जिसमें एल सिट्रुलिन अमीनो एसिड पाया जाता है, जिसे अगर हम हर दिन खाते हैं तो फिर हमारा बॉडी में एल सिट्रुलिन की मात्रा बरकरार रहे? तो एल सिट्रुलिन का सबसे अच्छा और जो सबसे बढ़िया सोर्स है वो है तरबूज। जी हाँ दोस्तों, वाटर लेमन, जिसको हम लोग तरबूज बोलते हैं हिंदी में। आपको तरबूज का जूस बनाकर हर दिन 250 से 300 एम एल तक पीना है। एवरीडे, हर दिन रोजाना आपको ये पीना पड़ेगा। और ये तरबूज का जूस, वाटर लेमन का जूस आप कभी भी पी सकते हैं, जब भी आपको टाइम मिलता है। आप सुबह ब्रेकफास्ट में भी ले सकते हैं या फिर लंच का टाइम भी आप पी सकते हैं, या फिर शाम को जब आप खाना खाते हैं उस टाइम भी आप पी सकते हैं इसको। लेकिन आपको हर दिन इसको पीना है, कम से कम 250 से 300 एम एल तक आपको पीना पड़ेगा हर दिन। इससे जिन लोगों का इरेक्टाइल डिसफंक्शन जो है हाल फिलहाल में स्टार्ट हुआ है, एकदम फर्स्ट स्टेज में है, उनका प्रॉब्लम तो बहुत जल्दी ही ठीक हो जाएगा, एकदम तुरंत ठीक हो जाएगा। इसके अलावा जिन लोगों का प्रॉब्लम इरेक्टाइल डिस्फंक्शन का प्रॉब्लम बहुत सीवियर भी नहीं है और बहुत कम भी नहीं है, एकदम मॉडरेट लेवल पे है, बीच में है, तो वो लोग अगर कुछ दिन इसको कंटिन्यू लेंगे, कम से कम 20-25 दिन 30 दिन अगर कंटिन्यू लेंगे ऐसे करके जूस बनाकर, तो मेरा दावा है कि आपका जो प्रॉब्लम है उसमें काफ़ी फर्क आपको देखने को मिल जाएगा। और जिन जिन लोगों का इरेक्टाइल डिस्फंक्शन की प्रॉब्लम थोड़ा क्रॉनिक लेवल तक पहुंच गया है, बहुत दिनों से जिनको प्रॉब्लम है, वो लोग भी इसको हर दिन खा सकते हैं, फ़ायदा आपको होगा, लेकिन कुछ दिन आपको वेट करना पड़ेगा। अगर आप सोचेंगे हम आज से खाएंगे आज ही सबको फ़ायदा हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा, आपको कुछ महीना कंटिन्यू करना पड़ेगा। और यदि अगर आप अपना इलाज कहीं से करवा भी रहे हैं इरेक्टाइल डिस्फंक्शन के लिए, तो उस इलाज के साथ साथ भी आप इसको कंटिन्यू कर सकते हैं अपना डाइट में, इससे आपको बेनिफिट ही मिलने वाला है दोस्तों। अब यहाँ पे एक जो प्रॉब्लम अराइज होती है वो ये है कि 12 महीना तीन सौ पैंसठ दिन तरबूज यानी वाटर लेमन जो है अवेलेबल नहीं होता है, और कुछ लोगों के पास इतना समय भी नहीं होता है कि वो हर दिन बाजार से जाकर तरबूज को उठाकर लेकर आए और वो उसका जूस बनाकर पिए। अब यहाँ पर लोगों का ये कहना होता है कि सर कोई एक ऐसी सप्लीमेंट दे दो जो कि टैबलेट या फिर मेडिसिन की फॉर्म में रहे, जिसे हम लोग रोजाना इस्तेमाल कर सके जस्ट लाइक मेडिसिन, और साइड बाय साइड हमारा बॉडी की एल सिट्रुलिन की जो नीड है, जो दरकार है, वो भी पूरा हो सके। तो फिर उन लोगों को मैं मेरा ये खुद का बनाया हुआ सेक्स टैबलेट मैं उनको रिकमेंड करता हूँ। इस टैबलेट में चौदह पंद्रह तरह की अलग अलग मेडिसिनल प्रॉपर्टी मौजूद है। उसमें से एक प्रॉपर्टी जो है एल सिट्रुलिन। एल सिट्रुलिन जो है ये मेडिसिन जो बनाती है हमारा बॉडी में। इस मेडिसिन का मैं अपना पेशेंट का ऊपर दो महीने का कोर्स करवाता हूँ। दो महीना कोर्स के लिए हर दिन दो दो गोली मैं पेशेंट को कहता हूँ कि रात को डिनर के बाद आप जो है पानी के साथ एक एक गोली आप निगल लीजिए। और मैं अपना पेशेंट को रेगुलरली कहता हूं कि इसका दो गोली आप हर दिन एवरी डे रात को डिनर के बाद आप इसको ले लीजिए, चाहे आपको सेक्स करना हो तो भी आप लीजिए, अगर आपको नहीं करना है तो भी आप लीजिए। इस मेडिसिन से क्या होता है कि आपका पूरी बॉडी के अंदर ब्लड सर्कुलेशन जो है प्रॉपरली होने लगता है, क्योंकि इस मेडिसिन का अंदर एल सिट्रुलिन पाया जाता है। और एल सिट्रुलिन का जो काम होता है, जैसे कि मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया कि बॉडी के अंदर जो है नाइट्रिक ऑक्साइड को बढ़ाती है, जिसके कारण से क्या होता है कि हमारा पूरी बॉडी के अंदर ब्लड सर्कुलेशन जो है ये प्रॉपरली होने लगता है। ये मेडिसिन सिर्फ आपका लिंग का अंदर ब्लड सप्लाई को बढ़ाती है ऐसा नहीं है, बल्कि ये आपका पूरा बॉडी का अंदर जो ब्लड सर्कुलेशन है उसको जो है रेगुलेट करता है। और इसीलिए ये मेडिसिन इतना अच्छा काम करता है। आप लोगों ने फीडबैक वाला वीडियो में देखा होगा कि 70 इयर्स का पेशेंट, 68 इयर्स का पेशेंट, जिनको हार्ट का प्रॉब्लम है, जिनको डायबिटीज है, वो लोग भी इस मेडिसिन को लेकर जो है लाभान्वित हो रहे हैं। और अब मेरे ख्याल से आप लोगों को पता चल गया होगा कि ये मेडिसिन इतना लाभकारी क्यों है, इतना बेनिफिशियल क्यों है, क्योंकि इसका अंदर एल सिट्रुलिन पाया जाता है। अब इस वीडियो को देखने के बाद बहुत लोगों का मन में ये सवाल होता होगा कि क्या इसका कोई साइड इफेक्ट है कि नहीं। तो मैं आपको कहना चाहूंगा कि इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, एकदम जीरो साइड इफेक्ट मैं आपको कह सकता हूं। फिर भी अगर आपको मेरा बात पर यकीन नहीं होता है तो फिर आपको इसका जो प्रीवियस वीडियो है इसके ऊपर हमने ऑलरेडी चार पांच वीडियो अपलोड कर रखे हैं यूट्यूब पे, आप उन वीडियोस को देखिए, बहुत सारे रिव्यूज आप देख पाएंगे। जिन लोगों ने इस मेडिसिन को हमसे परचेस करके खाया है वो लोग खाकर क्या कह रहे हैं ये आप जान पाएंगे। कितना बढ़िया लिंग में तनाव आ रहा है, जिनका उम्र 70 ईयर्स है, 68 ईयर्स है, ऐसे लोगों को भी जो है ये मेडिसिन से फायदा हो रहा है। और ऐसा भी नहीं कि इस मेडिसिन को 10 दिन 20 दिन खाने का बाद इसको असर दिख रहा है, तुरंत एकदम इंस्टेंट, जिस दिन आप पहला डोज ही खाएंगे उसी दिन से आपको फर्क जो है इसका पता चल जाएगा। ऐसा मेडिसिन है ये। तो दोस्तों ये है एक short video about L citrulline and its connection with erectile dysfunction. आशा करता हूं कि आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आएगी। So thank you very much and have a good day.